तो Guys रिसेंटली मैंने एक अपनी माय फ़र्स्ट कार करके वीडियो बनाई थी, हो सकता है शायद आपने देखा भी हो। तो अब ये जो गाड़ी है ये ऑलमोस्ट मेरे पास मैंने दिसंबर में लिया था एंड अगस्त चल रहा है, तो मतलब लगभग छः से सात महीना हो गया मेरे पास ये गाड़ी को रह के। एंड मैं आपको बताता हूँ, देखो I am not a auto या फिर ऑटोमोबाइल रिव्यूअर, बट मैं स्मार्टफोन के रिव्यूज़ करता हूँ, तो उसके हिसाब से ही मैं आपको आज अपनी गाड़ी का Ownership Experience शेयर करने वाला हूँ कि भाई कैसी गाड़ी है, क्या है क्या नहीं है, सब कुछ बताने वाला हूँ। भाई ये मेरी जो गाड़ी है यहाँ पर आप लोग देख रहे हो, ये है Honda Accord 2009 model and ये बुलडॉग शेप में आती है। Let's see how the car. बारिश बहुत गंदी हो रही है, मैं एक बार गाड़ी को धुला चुका हूँ, वापस गाड़ी गंदी हो गई है, इसकी वजह से थोड़ी गाड़ी गंदी है, तो उसको इग्नोर करना। पहले ना मैं दिखाऊंगा looks and exterior. So guys देखो, लुक्स की यहाँ पर बात की जाए तो ये जो हमारी गाड़ी है भाई लुक में बहुत ही खतरनाक है। इवन दो ये 2009 का मॉडल है, बट ये एक लग्जरी Sedan है एंड भाई लुक में बहुत ही ज़्यादा नेक्स्ट लेवल लुक देती है गाड़ी, मतलब क्या ही खतरनाक। प्लस जिस बंदे से मैंने लिया है as it is a second hand car, तो बंदे ने काफ़ी ज़्यादा मॉडिफाई करवा के रखा था, लाइक न्यू ये रेड कलर का होंडा की बैजिंग वगैरह उसने लगा के रखी थी और बहुत भारी चीज़ें उसने करवा के रखी थी गाड़ी के अंदर। लुक्स में बहुत भारी है, लेकिन हाँ इसके अंदर भाई गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस है वो काफ़ी कम लगता है। लाइक मैंने आठ महीने में ना मेरे सबसे ज़्यादा ये चीज़ मेरे को तकलीफ हुई कि बहुत सारी ऐसी जगह पर जाना पड़ता है मेरे को जहाँ पर लाइक थोड़ा सा भी रफ रोडिंग, ऑफ रोडिंग तो नहीं बोलूँगा, रफ रोडिंग में भी चले जाऊँगा ना तो अगर थोड़ा बम्प वगैरह ज़्यादा है तो थोड़ा सा मेरे को कॉशियसली गाड़ी को निकालना पड़ता है, अदरवाइज गाड़ी नीचे से टच हो जाती है। जैसे आप लोग देख रहे हो बहुत कम ग्राउंड क्लियरेंस है, लाइक इतना ही ग्राउंड क्लियरेंस है यहाँ पर। बाहर से गाड़ी कुछ इस तरह से दिखती है, यहाँ पर हेडलाइट वगैरह आपको देखने को मिल जाएगी, फॉग लैम्प भी है। ये बेस वेरिएंट है I guess, M T automatic two point four। बाकी यहाँ पर जो सोलह इंच के आपको अलॉय व्हील्स देखने को मिल जाते हैं एंड ये जो मिरर है ये भी ऑटोमेटिक है, बटन दबाओ बंद हो जाते हैं। एंड जो अंदर का मिरर है वो भी आप लोग बटन से ही डायरेक्टली उसको एडजस्ट कर सकते हो। अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पर डायरेक्टली अगर ये बटन मैं दबाता हूँ तो मिरर फोल्ड होकर अंदर आते हैं एंड इससे मैं मिरर को, जो चीज़ें हैं मिरर की, उसको एडजस्ट कर सकता हूँ। तो ये चीज़ सही है, मतलब इतने पुराने गाड़ी में ये फीचर आना मेरे को काफ़ी सही लगता है। बाकी साइड से भी लुक बहुत ज़बरदस्त है, जिसकी गाड़ी है शायद से उसने ये अच्छा क्रोम वगैरह शायद था, ये ब्लैक कलर में भाई बहुत ज़बरदस्त दिखती है, स्पेशली जब धुल दो तो भाई क्या ही नेक्स्ट लेवल लुक आता है। इवन पीछे से भी भाई जो यहाँ पर डुअल एग्जॉस्ट टिप्स है, मतलब डुअल एग्जॉस्ट है, इसमें से I think यही असली है, ये तो नकली है, ये सिर्फ शो के लिए लगा हुआ है, इसमें से धुआं नहीं निकलता, लेकिन लुक में बहुत भारी है। यहाँ पर आपको चार पार्किंग सेंसर्स देखने को मिल जाते हैं, ये प्रॉक्सिमिटी सेंसर है भाई, अगर नजदीक जाती है गाड़ी किसी चीज़ से तो वो बीप करता है, तो बहुत मस्त चीज़ है ये सारी चीज़ें। यहाँ पर होंडा की बैजिंग है सब, बाकी इधर पे फ्यूल लिड है एंड वही सेम चीज़ें हैं। एक्सटीरियर भाई बहुत बढ़िया है इसका, और गाड़ी मतलब आज से ऑलमोस्ट चौदह साल पुरानी गाड़ी है, लेकिन भाई इसकी क्या बिल्ड क्वालिटी है। मैं दूसरी गाड़ियों में जैसे मारुति की गाड़ियाँ या फिर अभी लेटेस्ट बहुत सारी गाड़ियाँ मैंने टेस्ट करा है, उसको टच करो ना ऐसा तो अंदर दबता है पतरा, भाई ये इतनी मजबूत है ना, मतलब बहुत ज़्यादा सेफ है इस मामले में। इसका जो लोहा हुआ है बहुत ज़्यादा मजबूत है भाई, ये चीज़ मैं मानता हूँ, क्योंकि जैसे यहाँ पर भी आओ तो कोई फ्लैक्स वगैरह मेरे को बहुत मतलब ना के बराबर देखने को मिलता है, दूसरी गाड़ियाँ होती तो दब जाता पतरा, बाहर भी नहीं निकलता, तो भाई ये चीज़ है। तो बिल्ड क्वालिटी तो बहुत सॉलिड है भाई।
और बिल्ड क्वालिटी के अलावा भाई सेफ्टी वगैरह भी बहुत आज के टाइम पे तो पक्का फाइव स्टार रेटिंग तो मिलती है इस गाड़ी को, इतनी सेफ है इस मामले में। ऐसा नहीं है कि इसके अंदर कमियां नहीं है, कमियां भी बहुत सारी है, वो भी बताएंगे। जैसा मेरा एक्सपीरियंस है उसके हिसाब से मैं सिर्फ आपको बाहर की चीज़ें दिखा रहा था। तो गाइस जैसे आप लोग दिख रहे हो, आपको फ्रेम के अंदर गाड़ी दिख रही है ना, बहुत दूर खड़ा हूँ मैं, उसके बाद फ्रेम के अंदर गाड़ी दिख रही है, मतलब बहुत ही ज़्यादा चौड़ी गाड़ी है। इसकी जो मतलब लंबाई है फ्रॉम स्टार्ट टू एंड ये 4950 मीटर, मतलब पाँच मीटर की गाड़ी है भाई, बहुत चौड़ी, बहुत ज़्यादा ही चौड़ी है। मैं छः फुट का इंसान हूँ एंड देखो कितनी ज़्यादा चौड़ी है। ये सिर्फ चौड़ी नहीं है भाई, इसका जो टर्निंग रेडियस है वो बहुत ज़्यादा है, मतलब बहुत दूर से घुमाना पड़ता है। अगर तो छोटी छोटी गलियों में ना घुमाने के लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट पड़ता है क्योंकि बहुत चौड़ी है। लाइक फॉर्च्यूनर, स्कॉर्पियो, ये सब गाड़ियों से भी ज़्यादा चौड़ी है ये। तो चौड़ाई में फायदा तो होता है, अंदर स्पेस वगैरह बहुत मिल जाती है, लेकिन भाई टर्निंग रेडियस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये एक दिक्कत है इस गाड़ी में। अगर हाईवे पे निकलो तो भाई वो आपके लिए प्लस है क्योंकि बहुत अंदर जबरदस्त स्पेस मिलती है। साथ ही साथ में भाई लॉन्ग व्हील बेस की वजह से जो गाड़ी भागती है, जमीन पे चिपक के चलती है, मजा ही आ जाता है। अब है ना Guys, हम आगे की तरफ बढ़ते हैं और मैं आपको इंजन दिखाता हूँ। ये गाड़ी चलाने वालों को ही मालूम है कि भाई ये इंजन की पावर क्या है। ढाई हजार सीसी का ऑलमोस्ट इंजन है, four cylinder, sixteen valve, D O H C, I V tech. मतलब जिसको मालूम है भाई ये आई वी टेक से क्या होता है, क्या पावर निकलती है, वो उसको ही पता है भाई। बहुत पावरफुल इंजन है। जब स्पेशली आई वी टेक ऑन होता है ना तो फिर बहुत खतरनाक इसके अंदर पावर आती है। वैसे इसके अंदर 180 बी एच पी मिलता है आपको, 180 हॉर्स पावर, साथ ही साथ में 222 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिलता है। फ्रंट व्हील ड्राइव है ऑफकोर्स। सो Guys देखो यहाँ पर आपको जो बूट स्पेस है बहुत ज़्यादा बड़ा देखने को मिलता है। जिस बंदे से मैंने गाड़ी लिया भाई उसने अलग से कारस्तानी करके उसमें एक बेस का वो लगा के रखा है। ये एक्स्ट्रा जो स्टफनी है ये स्टील व्हील है, तो ये चीज़ आप लोग याद रखो। लेकिन जो टायर का साइज है वो सेम है दो सौ, तो सोलह इंच के हैं, दो सौ पंद्रह बाई साठ का इसका सेक्शन है। Guys महंगी गाड़ी लेने का फायदा देखो, हाँ पंद्रह साल पुरानी गाड़ी है, उसके बाद भी जो उसके हिंजेस है देखो यहाँ पर है ना, बीच में एक स्टॉपर आता है, देखो स्टॉप हो गया यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद एक स्टॉपर यहाँ पे आता है, ये भी स्टॉप हो गया। इतने साल पुरानी गाड़ी लेकिन ये हिंजेस एकदम परफेक्टली काम कर रहे हैं। और इसका थर्ड सुनो आप लोग, महंगी गाड़ी लो तो फायदा ये होता है, लेकिन भाई नुकसान भी वैसे ही है भर भर के। इसके अंदर डुअल स्प्लिटेड हेडलैम्प आते हैं, ठीक है। तो ये हो गई अपना जो नॉर्मल है, ये लो बीम है, उसके बाद ये हाई बीम आ जाती है। बहुत पावरफुल है भाई, मतलब रात में मज़ा आ जाता है। इसके पहले इसके अंदर एलईडी भी लगी हुई थी, तो वो एलईडी मुझे इतनी पसंद नहीं आई। लुक में तो बहुत बाप थी, जो आप ये फोटो देख रहे हो उसमें कैसा लुक में तो बहुत ज़बरदस्त थी, लेकिन जो थ्रो था वो सब इतना खास नहीं था। ये इवन दो ये हेलोजन है लेकिन उसके बावजूद भी मस्त है। नीचे आपको फॉग लैम्प देखने को मिल जाता है जो फिलहाल ऑन ही है जैसे आप लोग देख रहे हो। And high beam low beam सारी चीज़ें एकदम तगड़ी काम करती है। और उसी के अंदर ही इंडिकेटर्स भी आ जाते हैं बिल्ट इन। एंड Guys जो अभी आप लोग देख रहे हो ये पीछे की लाइट्स है, इवन पीछे की लाइट्स भी बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है जैसे आप लोग देख रहे हो भाई, मज़ेदार दिखती है। कोई दिक्कत मेरे को यहाँ पर पीछे की लाइट्स में भी देखने को नहीं मिली। हालांकि ये भी ओरिजिनल लाइट्स है, इसकी वही एलईडी वर्जन मेरे पास थी जो मैंने नहीं यूज़ किया भाई, मेरे को पसंद नहीं आई वो एलईडी वर्जन की। कस्टमाइजेशन करने के लिए बहुत बढ़िया गाड़ी है वो, उसमें मेरे को डाउट नहीं है, लेकिन जिसको कस्टमाइजेशन से उतना मतलब नहीं है, नॉर्मल गाड़ी चलाने से मतलब उसके लिए कि जो ओरिजिनल लाइट्स है वो सफिशिएंट है। चलो आ जाओ, अभी interior दिखाया जाए अगर आपको। जैसे ये जो पूरा सीट्स है पहले बेज कलर का था, लेकिन जिससे मैंने गाड़ी लिया था भाई उसने पूरा एकदम ब्लैक कलर का interior कराया। ये जो पूरा स्टीयरिंग है इसके अंदर भी ब्लैक, ये सब चीज़ें इसने ये जो ये जो एक्सेंट है इसको पूरा चेंज कराया, कस्टमाइज करा, रेड कलर करवाया यहाँ पर। तो ब्लैक एंड रेड का कॉम्बिनेशन अंदर जो लुक देता है अंदर का बहुत जबरदस्त। जो मेन कंसोल है वो भी मतलब काफी जबरदस्त है। ये ओरिजिनल है, यहाँ पर कुछ मैंने छेड़खानी नहीं करवाई है, तो ये चीज़ मेरे को काफी जबरदस्त लगा। हालांकि जो गियर लीवर है कस्टम मैंने गियर लीवर डाला है, थोड़ा सा कूल फैक्टर ऐड हो जाता है भाई उस चीज़ के वजह। तो interior काफ़ी ज़बरदस्त है। बैक में भी अगर देखा जाए तो भाई interior इसका भी बहुत ज़बरदस्त है। अगर आप लोग यहाँ पर सीट देखो पूरी ब्लैक कलर की है और हल्की सी टिल्टेड है भाई, कंफर्ट एक नंबर है, जगह बहुत ज़्यादा ही जगह है भाई इसके अंदर, मतलब भर भर के जगह है। आप छः छः फीट साढ़े छः फीट के भी बंदे रहोगे ना कोई दिक्कत नहीं आएगा। उधर पे आपको एसी के वेंट्स देखने को मिल जाते हैं, पूरा वुडन का फिनिश है भाई, मस्त लगता है। ओके, जो interior है Guys इसके बहुत तगड़े हैं। इवन आफ्टर फिफ्टीन ईयर्स भाई लगता है कि कोई दमदार गाड़ी, और features तो भाई भर भर के हैं यहाँ पर, ठीक है। अगर features की बात करूँ तो ये देखो, ये मेन तुम्हारा पैनल देखने को मिलता है, कुछ ज्यादा ही बटन है, बहुत सारी चीजें हैं। आज भी बता रहा हूँ दो हज़ार तेईस में भी ऐसे features ना बहुत कम ही गाड़ियों में आपको देखने को मिले। मतलब यहाँ पर आपको डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल देखने को मिलता है, मतलब इस तरफ जो बंदा बैठता है उसके लिए अलग एसी का टेम्परेचर सेट कर सकते हो, इस तरफ जो बैठता है उसके लिए अलग सेट कर सकते हो। देखो ये एसी है, प्लस ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल देखने को मिलता है, तो सारा जो कैबिन है उसका जो टेम्परेचर है वो ऑटोमेटिकली सेट करेगा। यहाँ पर आपको इतनी सी स्क्रीन देखने को मिलती है, बहुत छोटी स्क्रीन है, ब्लैक एंड व्हाइट अजीब सी स्क्रीन है भाई। लेकिन यहाँ पर जैसे मैं डुअल सेट करता हूँ, डुअल पे टैप किया तो मैं यहाँ का टेम्परेचर अलग सेट कर सकता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर लो कर दिया या फिर उन्नीस कर दिया तो यहाँ पर मैं पच्चीस चौबीस कर सकता हूँ। तो मतलब वो मैं अपने हिसाब से दोनों का अलग अलग टेम्परेचर सेट कर सकता हूँ, जो काफी जबरदस्त लगा मेरे को। यहाँ पर यहाँ पर इतने पुरानी गाड़ी के अंदर हमको ये डिफ्यूजर आता है गैस से, जो मतलब अगर फॉग आपकी गाड़ी में ये सब जो विंडशील्ड है उसके ऊपर पूरा कोहरा जम जाता है ना, और रियर डिफ्यूजर भी आता है, रियर डीफॉगर, हाँ डीफॉगर बोलते हैं शायद। बाकी यहाँ पर मोड वगैरह देखने को मिलता है, तो हम नीचे का एसी वगैरह चालू करने के लिए नीचे यहाँ पर म्यूजिक के कंट्रोल्स है, ये सीडी प्लेयर है, तो छह सीडीज लगने का यहाँ पर ऑप्शन है, एक ही इसके अंदर छह सीडीज चली जाती है बताओ, तो बहुत भारी है ये चीज, मेरे को बहुत खतरनाक लगी। तो इस हैंड रेस्ट के अंदर आपको यहाँ पर एक यूएसबी मिलता है, जिसके अंदर आप लोग यूएसबी केबल या फिर पेनड्राइव वगैरह लगा सकते हो। पेनड्राइव लगा के यहाँ पर गाने वगैरह बजा सकते हो बहुत ही ईजी तरीके से, तो वो चीज़ बहुत सॉर्टेड है, ठीक है। अब यहाँ पर है ना ऑक्स जैसे दबाओगे तो वो इधर पे ऑप्शन आएगा, जैसे यूएसबी दिख रहा है तो यूएसबी बज रहा है। अभी ऑक्स रहेगा ना तो ऑक्स इसके अंदर है ही नहीं ऑक्स केबल, लेकिन वो ऑक्स पे क्लिक करोगे तो आपका फोन में ब्लूटूथ आएगा, थ्री पॉइंट जीरो करके ब्लूटूथ आता है, उस पर कनेक्ट कर दो एंड फोन के ब्लूटूथ से कनेक्ट होता है, इसके अंदर ऑक्स है नहीं। यहाँ पर बाकी सारी चीजें देखने को मिल जाती है, लाइक ये मेन कंट्रोल्स है जिसकी मदद से आप लोग पूरे गाड़ी का जो मेन यूनिट है उसको कंट्रोल कर सकते हो। देखो बेस एंड ट्रेबल वो सब एडजस्ट कर सकता हूँ मैं यहाँ से, देखो बेस ट्रेबल टाइम वगैरह मेरे को एडजस्ट करना है तो वो सारी चीजें मैं एडजस्ट कर सकता हूँ। तो ये सारी चीजें तो यहाँ पर है ही हैं। Guys ये तो मैंने बताई दी आपको। यहाँ पर इतना तगड़ा वाला सेंटर आर्मरेस्ट देखने को मिलता है जो बहुत मस्त है, मतलब इसको आगे पीछे भी आप स्लाइड कर सकते हो एंड इसको ओपन करने के बाद इसमें काफी जगह भी मिल जाती है। इधर पे एक सिगरेट लाइटर पोर्ट मिलता है एंड एक सिगरेट लाइटर पोर्ट यहाँ पर भी देखने को मिल जाता है। इधर पे आपको एस्ट्रे वगैरह टाइप के देखने को मिलता है। इधर पे थोड़ी स्पेस है, अंदर काफी जगह है, लाइक बहुत सारा सामान आ जाएगा इतनी जगह यहाँ पर। और जगह तो भाई बहुत भर भर के है, लाइक मेरे जैसा छह फुट का बंदा, इवन साढ़े छह फुट के बंदे लोग के लिए भी लेग स्पेस रूम वगैरह हेड रूम वगैरह कम नहीं है भाई। यहाँ पर देखो इसके अंदर ग्लव बॉक्स वो भी काफी डीप काफी बड़ा है। ये देखो कितना मस्त है, मतलब ये लग्जरी कार का ये फायदा होता है। देखो अब ये खोलूंगा ना तो एकदम सॉफ्टली ओपन होगा। इवन ये जो यहाँ पर है, अगर मैं इसको ऐसा ओपन करता हूँ तो सॉफ्टली क्लोज होगा, एकदम खट से नहीं बंद होता। भाई ये सारी छोटी छोटी चीजें हैं ना जो लग्जरी कार को एक लग्जरी फीलिंग देती है। बाकी instrument cluster जो है भाई वो एकदम पुराना है। यहाँ पर मैक्सिमम 260 की स्पीड देखने को मिल जाती है। मेरी गाड़ी टोटल 66,000 चला चली हुई है। टेम्परेचर मीटर और ये टैकोमीटर देखने को मिल जाता है। इधर पे आपको कितना फ्यूल है वो देखने को मिल जाता है। इधर पे ये दिखाता है कि भाई कौन सा डोर वगैरह खुला है, अभी पीछे की डिग्गी खुली है, ये डोर खुल गया मेरा ड्राइवर वाला, तो वो सब इधर पे दिखा देता है। और इस साइड की बात करूँ तो यहाँ पर आपको जो पार्किंग सेंसर है उसको टर्न ऑन टर्न ऑफ करने का बटन है। यहाँ पर आपको ये मतलब हेडलाइट एडजस्ट करने के लिए है। ये आपको मेन चारों जो विंडोज है वो पावर विंडोज है, ये सब नॉर्मल है। नॉर्मल एक बार दबाने पे नहीं खुलता है, लेकिन इसको दबा के रखना पड़ता है, लेकिन ये ऑटोमेटिक है। अगर मैं इसको पूरा एक ही बार दबा दूंगा ना, जैसे देखो दबाया तो ये अपने आप बंद हो जाएगा पूरा, और वापस से ऐसा इसको एक बार ऊपर किया तो ये अपना पूरा बंद हो जाएगा, खुल जाएगा, मतलब बंद हो जाएगा। वही समझ जाओ आप मेरी बात जो मैं कहना चाह रहा हूँ। यहाँ पर आपको ये लॉक का देखने को मिलता है, तो मतलब ये दबा दूंगा तो इधर से कोई नहीं खोल पाएगा, बच्चे लोग खिड़की नहीं खोल पाएंगे। ये हो गया। ये लॉक अनलॉक करने के लिए है, ये मिरर को एडजस्ट करने के लिए है। ये जो आप देख रहे हो ये हेडलाइट के कंट्रोल है, ये खाली फॉग लैम्प जलेगा इससे, और छोटी मोटी लाइट डीआरएल वगैरह जलेगी इससे, मेन हेडलाइट जल जाएगी। ये तो ऑफ है, ऑन करूंगा तो फॉग लैम्प जल जाता है। इसको पीछे किया तो हाई बीम, देखो यहाँ पर हाई बीम का ऑप्शन आ गया। इसको नीचे किया तो लो बीम जल जाता है, ठीक है। तो ये डिपर पास स्विच है यहाँ पर। और इस साइड में जो ये आप देख रहे हो ये वाइपर का स्विच है। तो भाई इसको अगर मैं दबाऊंगा तो पानी के साथ में यह वाइपर चलता है। एंड इसका मैं पानी का फ्लो भी एडजस्ट कर सकता हूँ, कितना पानी चाहिए कितना नहीं चाहिए। उसके बाद इसका जो इंटेंसिटी है, इंटरवल पे चले, लो हाई, वो सब, वो तो आपको नॉर्मल चीज़ें मालूम ही होगा। यहाँ पर आपको जो IRVM देखने को मिलता है ये ऑटोमेटिक नहीं है, मैनुअल है भाई। मतलब रात में अगर आपको डे एंड नाइट का वो करना है तो आपको मैनुअली करना पड़ेगा। यहाँ पर आपको सनग्लास होल्डर देखने को मिल जाता है जो सॉफ्ट ओपन सॉफ्ट क्लोज है भाई, बहुत बढ़िया। इधर पे आपको एलईडीज नहीं मिलती, लेकिन जिसकी थी गाड़ी उसने डलवा के रखा था। इधर पे भी आपको एक एलईडी देखने को मिल जाती है, हेलोजन है तो वो चीज़ है। बाकी पीछे देखो तीन बैक रेस्ट आपको देखने को मिल जाता है, हेड रेस्ट, जो सीट बेल्ट है उसको भी एडजस्ट करने का ऑप्शन है। वैसे Guys ये जो स्टीयरिंग देख रहे हो ये हाइड्रोलिक स्टीयरिंग है, थोड़ा सा हैवी है कंपेयर टू जो इलेक्ट्रॉनिक स्टीयरिंग होते हैं उसके कंपेरिजन में, लेकिन भाई फील बहुत ज़बरदस्त है। मेरे को बहुत ज़्यादा हैवी भी नहीं लगा, इसका क्लच भी काफ़ी लाइट है, मेरे को मतलब सही लगता है, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। इसका ब्रेक भाई, इसके अंदर एबीएस वगैरह सारी चीज़ें आती हैं। वैसे ये जो इसका स्टीयरिंग, इसको भी मैं टिल्ट एंड टेलीस्कोपिकली एडजस्ट कर सकता हूँ। लाइक ये देखो अंदर बाहर दोनों होता है, ऊपर नीचे दोनों होता है, तो मेरे को जहाँ रखना है वहाँ पे मैं रख सकता हूँ। इधर पे लॉक है नीचे। तो इतने साल पुरानी गाड़ी के अंदर भी यहाँ पर आपको इलेक्ट्रॉनिक सीट्स देखने को मिलती है। इससे आप मतलब अपना रिक्लाइन वगैरह आगे पीछे करना, ऊपर नीचे करना, सब इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्ट होता है। लंबर सपोर्ट को भी एडजस्ट कर सकते हैं। सोचो इतनी पुरानी गाड़ी में ये फीचर देखने को मिल जाता है। सो Guys देखो यहाँ पर आपको डोर्स के ऊपर भी लाइट देखने को मिलती है, तो अगर आप रात में डोर खोलते हो तो लाइट जली रहती है, तो मस्त मतलब पीछे वाले को मालूम पड़ जाता है कि भाई डोर वोर खुला हुआ है। सो Guys देखो अभी गाड़ी चालू है एंड मैं अभी देखो आपको आवाज़ सुना दो, खिड़की खोल देता हूँ यहाँ पर पहले एंड आवाज़ सुनो। अब चलो भगाते हैं गाड़ी को। जब चलती है भाई गाड़ी तो क्या भागती है, और जो सस्पेंशन है इसके वो इतने प्यारे हैं भाई, इतने प्यारे हैं कि मतलब देखो कंफर्ट के लिए बहुत अच्छे हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा स्पोर्ट्स लवर हो तो उसके लिए थोड़े से फॉर्म टाइप के सस्पेंशन ज़्यादा पसंद आते हैं लोगों को। यहाँ पर है ना Guys एकदम खुला रोड है, यहाँ पर मैं भगाता हूँ।
भाई यही चीज़ है, ये गाड़ी के अंदर जब भगाओ गाड़ी तो क्या भागती है यार, क्या फील आती है। स्पेशली जब वो आईवी टेक चार पाँच हज़ार आरपीएम के बाद शायद वो आईवी टेक एक्टिवेट होता है, उसके बाद जो पिकअप बनाती है ना गाड़ी भाई, मजा ही आता है। लेकिन भाई वो पिकअप के वजह से भाई इतना कम माइलेज मिलता ना हो तो मत पूछो। देखो अभी इंजन का पावर बहुत ज़बरदस्त है। मैं यहाँ पर थोड़ा सा ऐसा, ये जो आवाज़ है ये पंद्रह साल पहले की गाड़ी है, उसके बाद भी यहाँ पर सीट बेल्ट की आवाज़ आ रही है। फिलहाल मैंने सीट बेल्ट नहीं लगाया है, छोटे से रास्ते पे से खाली टेस्ट कर रहा हूँ। गाइस सीट बेल्ट याद से लगाया करो, कहीं पे भी जाया करो भाई, दुनिया में सबसे ज़्यादा जान बचाने वाली चीज़ मेरे को सीट बेल्ट ही लगती है, तो <laughs> ये चीज़ है। यहाँ पर इतने साल पहले गाड़ी आई थी, लेकिन काफ़ी सारे एयर बैग्स, एबीएस, ये सारी चीज़ें भी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं। मतलब थोड़ी सी हैवी गाड़ी है तो इसकी वजह से बहुत ज़्यादा चौबीस सौ सीसी में आपको लगेगा कि बहुत ज़्यादा पावर है, पाँच सौ छः सौ न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा, लेकिन वैसा नहीं है। जो इसका पावर है वो थोड़ा सा सटल है, लेकिन जब भगाओ ना भाई, जब आईवी टेक एक्टिवेट होता है तो बहुत तगड़ी भागती है, एकदम ज़बरदस्त खींचती है, पेट्रोल नहीं पीती भाई, खून पीती है। इतना कम माइलेज है ना इसका, तो ये चीज़ तो मैंने तो देख लिया भाई यहाँ पर। तो गाइज देखो अब ये गाड़ी जो है अल्ट्रा प्रीमियम लग्जरी टाइप की गाड़ी है, तो राइड क्वालिटी भी एकदम सेम है भाई, काफ़ी सॉफ्ट सस्पेंशन है, गड्ढे वड्ढे में जाओ कुछ नहीं मालूम पड़ता। स्पेशली जब आप सत्तर अस्सी नब्बे के स्पीड में हो, ऐसा थोड़ा सा ऊपर नीचे रास्ता होता है तो उसके अंदर भाई ऐसा लगता है ये आप मैजिक कारपेट पे बैठो, एकदम मस्त एकदम स्मूथ चलती है गाड़ी, तो वो बहुत मजा आता है। दूसरी चीज़ इसकी हैंडलिंग भी काफ़ी अच्छी लगी। As this is my first car, तो मैंने बहुत ज़्यादा स्पोर्टी गाड़ियाँ चलाई नहीं, तो मेरे को उसकी ज़्यादा हैंडलिंग पता नहीं है। स्कॉर्पियो वगैरह तो चलाया तो उसके कंपेरिजन में तो बहुत ज़्यादा पावरफुल स्टीयरिंग वगैरह मेरे को इसकी लगती है, एंड वो चीज़ मुझे बहुत पसंद आती है भाई। मैं इससे दो बार गोवा गया, मैं मुंबई में रहता हूँ एंड मुंबई से गोवा लगभग छह सौ किलोमीटर है। मैं रिटर्न आते टाइम मैंने गोवा से आने के टाइम पे मैं कंटिन्यूअसली एक गो में पूरी गाड़ी को लेके आया हूँ, ऑलमोस्ट 450 किलोमीटर मैंने कंटिन्यूअसली चलाया गाड़ी, और फिर भी मेरे को ऐसा बहुत ज़्यादा थकान महसूस नहीं हुई। तो सोचो कितना कंफर्टेबल है गाड़ी, तो ये चीज़ मेरे को बहुत ज़बरदस्त लगा भाई। कंफर्ट के मामले में भाई एकदम सुपर है। लेकिन जो ग्राउंड क्लियरेंस है उसकी वजह से थोड़ा सा लिमिटिंग हो जाती है, एंड जो टर्निंग रेडियस है उसकी वजह से भी थोड़ा सा लिमिटिंग हो जाती है। बट सबसे बड़ा लिमिटिंग फैक्टर इस गाड़ी का है भाई माइलेज, या फिर मैं इसका मेंटेनेंस बोलूंगा, क्योंकि भाई this is a luxury car और लोगों को second हैंड में ये गाड़ी दो ढाई लाख तीन लाख में मिल जाती है, तो लोग वो सोच के ले लेते हैं, ठीक है। मैंने काफी सोच समझ के डिसीजन बनाया था, वो डिसीजन वाला वीडियो अगर आपको जानना है क्यों मैंने ये गाड़ी लिया, क्या सोच के डिसीजन बनाया था मैंने, तो वो आप लोग मेरे पुराने वाली वीडियो में जाके देख सकते हो कि माई फर्स्ट कार करके उसका टाइटल रहेगा, तो वो वीडियो में जाके देख सकते हो। मैंने उसमें टाइटल वगैरह काफी अच्छे से बताया है, मतलब ये एक्सप्लेन किया कि क्यों मैंने ये गाड़ी लिया। लेकिन यहाँ पर मेरे को सिटी के अंदर एकदम प्रैक्टिकल बता रहा हूँ, मैं प्यार मोहब्बत से चलाने वाला इंसान नहीं हूँ भाई, मैं थोड़ा सा खींच के ही चलाता हूँ गाड़ी। तो सिटी के अंदर मेरे को इस गाड़ी के अंदर लगभग लगभग छः साढ़े छः का माइलेज मिलता है। पेट्रोल में बोल रहा हूँ एक सौ छह रुपया लीटर है पेट्रोल, तो थोड़ा सा कम है माइलेज डेफिनेटली मैं बोलूंगा। लेकिन जब हाईवे पे जाता हूँ तो वहां पर नौ के आसपास का माइलेज निकाल देती है गाड़ी। तो लेकिन guys to be very honest मेरे को इतना ज्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ा। उसका एक बहुत बड़ा वजह है कि भाई मैं बहुत कम चलने वाला इंसान हूँ, लाइक महीने में मैं पाँच सौ साढ़े पाँच सौ किलोमीटर चल देता हूँ। तो अगर आप ऐसे टाइप के इंसान हो जिसकी रनिंग बहुत कम है, पाँच सौ, चार सौ, पाँच सौ किलोमीटर की रनिंग है, उसके लिए इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। बाकी सबसे बड़ी दिक्कत भाई ये गाड़ी के अंदर है मेंटेनेंस। चौदह साल पुरानी गाड़ी है तो आपको मेंटेनेंस तो करवाना पड़ेगा, और इसके पार्ट्स बहुत महंगे आते हैं भाई, मतलब सर दर्द वाला काम है, काफ़ी महंगे पार्ट्स आते हैं। मेरे को इसके अंदर मैकेनिकल कोई भी इशू नहीं आया, लेकिन भाई इलेक्ट्रॉनिक फेलियर्स मेरे को इसके अंदर काफ़ी देखने को मिले। और दो तीन बार तो मेरी ही गलती थी, एक बार तो चूहे ने काट दिया था वायर वायर तो पूरा एसी एसी सब बंद पड़ गया था, एक बार इसका मीटर उड़ गया, तो ऐसा छोटा मोटा मेरे को इलेक्ट्रॉनिक्स में प्रॉब्लम आया इसके अंदर जो भी आया, तो पचास साठ हज़ार रुपये मेरा खर्चा बढ़ गया था। एक बार मतलब हेडलाइट वगैरह तो मैंने ही खुद से ही चेंज कराया था ताकि मेरे को अच्छा थ्रो देखने को मिले। उसके अलावा भाई ऐसा कुछ ज़्यादा मेजर इशू नहीं है। तो मेन चीज़ यही है कि भाई ये गाड़ी लोगे ना आप तो मेंटेनेंस के लिए तैयार रहना, और अगर आप नॉर्मल ऐसे इंसान हो जिसको गाड़ी पॉइंट ए से पॉइंट बी पे जाने के लिए चाहिए तो ये गाड़ी मैं बोलूँगा कि आपके लिए है भी नहीं। ये गाड़ी उसके लिए है जिसको बहुत ज़्यादा गाड़ियों का शौक है, क्योंकि भाई ये इसका जो 2.4 इंजन है और जो ये गाड़ी है वो एक्चुअली एंथुजियास्ट लोगों के लिए ही है कि भाई आप ये गाड़ी लो, इसको कस्टमाइज कराओ और मजे करो भाई। उसके लिए बहुत बढ़िया गाड़ी मेरे को ये लगी कि भाई आप लाइक को अगर सस्ते में लेने जाओगे तो दो तीन लाख रुपए में गाड़ी आराम से मिल जाती है मार्केट में, और उसके बाद आप इस पर तीन चार लाख रुपए जो कस्टमाइज कराते हैं लोग उन लोग की बात करो, जो शौकीन होते हैं उन लोग दो चार लाख रुपए डाल के एकदम तगड़ा कस्टमाइजेशन कराते हैं। जिससे मैंने ये गाड़ी लिया था उसने भी कस्टमाइज करा के रखा था, पर बेस वगैरह डाल कर रखा, एकदम तगड़ा कंपोनेंट एम्पलीफायर वगैरह एकदम भारी बजता है। मैं कुछ सुनाऊं तो देखो क्या बजता है इसका गाना, एकदम फुल बेसी स्पीकर्स है भाई, ज़बरदस्त बजता है। तो वही टाइप का इंसान लोग के लिए है भाई, बहुत ज़बरदस्त, मतलब जिसको मॉडिफिकेशन कस्टमाइजेशन करना है उनके लिए बहुत ज़बरदस्त है। बाकी इसके अंदर होंडा की सिक्योरिटी सिस्टम भी आता है। इनकेस मैं गाड़ी को लॉक करके चाबी घुमाता हूँ, ठीक है, किसी के पास डुप्लीकेट चाबी है लेकिन जो मैंने रिमोट है उससे लॉक करके रखा है गाड़ी को, और फिर चाबी लगाता हूँ ना तो टी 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 एकदम तेज हॉर्न बजने लगता है। ये हो गया। ओवरऑल अगर बात की जाए, ये गाड़ी लेकर मैंने एक बहुत बड़ा सबक सीखा है भाई कि अगर आपको एकदम सुकून से रहना ना, तो अगर आप सेकेंड हैंड गाड़ी लेने जा रहे हो तो मेरे ख्याल से चार पाँच साल पुरानी गाड़ी प्रेफर करो, उससे ज़्यादा पुरानी गाड़ी मत लो, क्योंकि फिर इवन दो अगर गाड़ी अच्छी कंपनी की गाड़ी ले रहे हो आप लोग तो मैकेनिकली इंजन और गियर बॉक्स इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, मैकेनिकल कोई इशू ही नहीं आएगा, सस्पेंशन वगैरह सब स्मूथ रहेगा, मस्त रहेगा। लेकिन भाई इलेक्ट्रॉनिक फेलियर के बहुत इश्यूज आते हैं कि भाई कभी एसी का प्रॉब्लम आ गया या कुछ मतलब चूहे ने काट दिया, ऐसा कुछ इलेक्ट्रॉनिक फेलियर आते हैं। उसके अलावा कुछ दिक्कत नहीं आई मेरे को अभी तक के। बाकी इतना ही था गाइस इस वीडियो में, आई होप आपको मजा आया होगा। फर्स्ट कार रिव्यू था तो मेरे को बताना गाइस कि आ, मैं कैसे और इंप्रूव कर सकता हूँ, एंड I am trying कि भाई थोड़ा थोड़ा मैं कार के कंटेंट भी बनाऊँ, तो होपफुली आपको मजा आएगा। बाकी इतना ही था। Thank you so much for watching this guys, like share subscribe कर ही दो भाई ये चैनल को भी, जैसे आपने मेन चैनल को प्यार दिया उसी तरह से इस चैनल को भी प्यार देते रहो। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, बाय फॉर now.